हेलो दोस्तों, तो आज हम jac board का क्लास टेंथ का समाजिक विज्ञान Social Science का जो 12 फरवरी होने वाले एग्जाम के लिए बच्चों आज हम Subjective Question को आज इस वीडियो में करवाने वाले हैं। तो आप सारे Subjective Question को अच्छे से पढ़ लेना, अच्छे से याद कर लेना, अच्छे से समझ लेना और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर से जरूर शेयर करना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और सभी Subjective Question को हम लोग फटाफट देखते हैं। देखिए इसका जो सबसे पहला क्वेश्चन है क्या है, वर्नाक्यूलर या देसी प्रेस एक्ट पर टिप्पणी लिखे। वर्नाक्यूलर क्या है बच्चों, देसी प्रेस एक्ट क्या है, इसके बारे में आपको बताना है। यह सवाल ऐसे आ सकता है, वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट क्या था, ठीक है। तो देखिए इसको उत्तर आपको कैसे लिखना है समझिएगा। पहला लाइन में हम लाइन बाय लाइन लिखवा दिए हैं। वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट 1878 में पारित किया गया था। सिंपल सा एक लाइन में वर्नाक्यूलर जो प्रेस एक्ट था, ये कानून जो था ये 1878 ईस्वी में पारित किया गया था। दूसरा लाइन में इसके द्वारा अंग्रेज भारतीय प्रेस की आज़ादी पर अंकुश लगाना चाहते थे। इसके द्वारा अंग्रेज जो है ये भारतीय प्रेस की आज़ादी पर क्या करते थे, अंकुश लगाना चाहते थे, रोकना चाहते थे। यह एक्ट अंग्रेजों द्वारा भारतीय प्रेस पर लगाए गए नियंत्रणों में सर्वाधिक प्रमुख और महत्वपूर्ण था, ठीक है। तो ये अंग्रेज लोग थे, ये भारतीय प्रेस पर क्या कर रहे थे, नियंत्रण कर रहे थे, कंट्रोल कर रहे थे। तीसरा नंबर आपको लिखना है, इस कानून के द्वारा सरकार को किसी भी खबर और सांप्रदायिक संपादकीय को सेंसर करने का व्यापक अधिकार मिल गया। सरकार के खिलाफ विचारों को दबाना इस इसका प्रमुख का उद्देश्य था। तो सरकार के खिलाफ था, ठीक है, ये जो था ना एक्ट, सरकार के खिलाफ इसके विचारों को क्या करना था, दबाना का प्रमुख इसका क्या था, उद्देश्य था, ऑब्जेक्ट था। चौथा नंबर में आप लिखेंगे, सरकार ने विभिन्न प्रदेशों में छपने वाली भाषाई अखबारों पर कड़ी नज़र रखने की व्यवस्था की। तो सरकार क्या किया, विभिन्न प्रदेश में जितने भी प्रदेश थे उसमें छपने वाले विभिन्न तरीके से भाषाई अखबारों को कड़ी नज़र रखने की क्या की, व्यवस्था की। और पांचवा नंबर में क्या था, किसी आपत्तिजनक समाचार के प्रकाशन पर हमले अखबार को चेतावनी दी जाती थी तथा चेतावनी पर ध्यान नहीं देने पर अखबार तथा छपाई की मशीनें छीन ली जाती थी, ठीक है। तो ये था मेरे प्यारे बच्चों। दूसरा सवाल है आपका, देखिए क्या है, सो भारत के संघीय व्यवस्था की विशेषता का वर्णन करें, ठीक है। भारतीय में संघीय व्यवस्था कैसे है वो आपके बारे में बताना है, या फिर सवाल ऐसा आ सकता है कि केंद्र और राज्य संबंध पर प्रकाश डालिए। यह सवाल ऐसा आ सकता है कि केंद्र और राज्य के बीच विधायी अधिकारों को कितने हिस्सों में बांटा गया, या फिर ऐसा सवाल आ सकता है संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची में से आप क्या समझते हैं। ये सारे सवाल का बच्चों आप लोग का उत्तर एक ही रहेगा, ठीक है। तो देखिए इतने सारे सवाल का एक ही उत्तर है, क्या है उत्तर, कि भारत की शासन व्यवस्था संघीय है। बिल्कुल है कि नहीं है, भारत की जो शासन व्यवस्था है ना वो संघीय है। संविधान में भारत को राज्यों का एक संघ घोषित किया गया, ठीक है। संविधान में भारत को क्या किया गया, राज्यों का एक संघ है ना। हमारे भारत जो है राज्यों का क्या है, एक संघ है। संघीय व्यवस्था के अंतर्गत शासन के दो स्तर है, क्या है, एक केंद्र तथा एक राज्य है ना। जैसे केंद्र पे हमारा कौन है, नरेंद्र मोदी, और राज्य पे हमारा क्या है, हेमंत सोरेन, जो कि अब चेंज हो गए, क्या है, चंपई सोरेन, है ना।
हाल ही में इस व्यवस्था के अंतर्गत तीसरे स्तर पंचायती राज तथा नगरपालिका को जोड़ा गया है। मतलब कि पहले दो स्तर पर थे बच्चों, केंद्र स्तर और राज्य स्तर, लेकिन इस बार क्या है, हाल ही में इसको तीसरे स्तर पर जोड़ा गया, जिसको हम लोग पंचायती राज या नगरपालिका कहते हैं। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। भारत में संघीय व्यवस्था के अंतर्गत शासन के विभिन्न स्तरों पर विधायी अधिकारों का विकेंद्रीकरण किया गया। भारत एक संघ है, किसका संघ है? राज्यों का संघ है। ठीक है, उसके बाद भारत में केंद्र तथा राज्य संबंध उनके विधायी अधिकारों पर आधारित है। केंद्र सरकार तथा राज्य सरकार के बीच विधायी अधिकारों का विभाजन निम्नांकित तीन सूचियों के अंतर्गत शामिल किया गया है। ये कौन कौन सा सूची है बच्चों, और ये तीनों सूची के बारे में आपको बहुत अच्छे से जानना होगा, क्योंकि तीनों सूची के बारे में आपको यहाँ विस्तार से बताना है। देखिए, एक संघ सूची, राज्य सूची और तीसरा समवर्ती सूची। आप पहले भी इसका नाम सुने होंगे, ठीक है, चूंकि एग्जाम अब लास्ट आ चुका है और लास्ट में अगर अभी नाम सुन रहे हो तो गलत बात है। ठीक है, चलिए संघ सूची क्या है ये समझना। इस सूची में राष्ट्रीय महत्व के विषय आते हैं। ठीक है, इस सूची में राष्ट्रीय महत्व की सूची आती है जिस पर कानून बनाने का अधिकार सिर्फ केंद्र सरकार को होता है। तो संघीय सूची में जितने भी आते हैं, जितने भी विषय आते हैं, उसका जो अधिक ये कानून बनाने का अधिकार होता है वो सिर्फ केंद्र सरकार को होता है। ठीक है, इसमें प्रतिरक्षा हो गया, विदेशी मामले हो गया, बैंकिंग हो गया आदि, ये सारी चीज क्या है, शामिल है। क्लियर है। अब देखते हैं राज्य सूची में क्या क्या आता है। राज्य सूची, इस सूची में वैसे विषयों को शामिल किया गया जिनके लिए राज्य सरकार उत्तरदायी है। तो वहां पे राष्ट्रीय था और यहाँ पे राज्य सरकार उत्तरदायी था। इसमें जैसे हो गया पुलिस, व्यापार, वाणिज्य, कृषि, सिंचाई आदि शामिल है। ठीक है, इन विषयों पर कानून बनाने का अधिकार सिर्फ राज्य सरकार को। तो संघ सूची में आपका जो कानून बनाने का अधिकार है वो है केंद्र सरकार को, और राज्य सूची में राज्य सरकार को कानून बनाने का अधिकार है। अब समवर्ती सूची क्या है भाई? ठीक है, समवर्ती सूची, इसके अंतर्गत शिक्षा, वन, श्रम, पारिवारिक कानून आदि को शामिल किया गया है। इन विषयों पर कानून बनाने का अधिकार केंद्र और राज्य सरकार दोनों का है। ठीक है, तो देखिए संघ सूची में सिर्फ केंद्र सरकार को है, राज्य सूची में सिर्फ राज्य सरकार को है, और आपका समवर्ती सूची में दोनों को, दोनों की सहमति पर क्या होता है, कानून बनाने का अधिकार होता है। चलिए अगला सवाल देखते हैं हम लोग। हमें भारत में ऋण के औपचारिक स्रोतों को बढ़ाने की क्यों ज़रूरत है? ठीक है, निम्नांकित कारणों से हमें भारत में ऋण के औपचारिक स्रोतों को बढ़ाने की ज़रूरत है। ठीक है, तो क्यों ज़रूरत है? औपचारिक स्रोत क्या होता है बच्चों? जैसे कि बैंक वगैरह से लोन लेना, ठीक है, वहाँ से ऋण लेना। और अनौपचारिक क्या हो जाता है? जैसे कि आपका जो महिला गठन से लेते हैं आप लोग पैसा, या फिर साहूकार वगैरह से लेते हैं, वो सिर्फ अनौपचारिक हो जाएगा, मतलब अनऑफिशियल, और ये आपका औपचारिक। तो वही चीज़ बोला है क्वेश्चन कि औपचारिक स्रोत है ना, मतलब कि बैंक वगैरह से, मतलब एक फॉर्मल तरीके से आप बैंक ऋण लेने के लिए क्यों बढ़ावा दिया जा रहा है, इस चीज़ के बारे में हम लोग देखेंगे। तो देखिए, औपचारिक स्रोत से मिलने वाला ऋण अनौपचारिक स्रोतों से मिलने वाले ऋण की अपेक्षा सस्ता होता है, बिल्कुल ठीक है। जो औपचारिक तरीके से, जैसे आप बैंक में लेंगे तो उसका जो रेट दर होता है ना, उसका ऋण का जो आप लोन लेते हो उसका जो रेट होता है, उसका जो ब्याज होता है वो कम होता है। लेकिन अनौपचारिक में अगर साहूकार वगैरह से लेते, किसी आदमी से लेते हैं तो उसका रेट जो होता है ज़्यादा होता है, उसका परसेंटेज, है ना, क्योंकि इस पर कम दर पर ब्याज लगाई जाती है। समझ में आ गया क्या है? औपचारिक स्रोत से मिलने वाला ऋण जो है अनौपचारिक स्रोतों से मिलने वाला ऋण की अपेक्षा सस्ता होता है, क्योंकि इसकी ब्याज दर कम होती है। चलो दूसरा नंबर, आर्थिक रूप से कमजोर लोगों को औपचारिक स्रोतों से ऋण मिलने की से उनकी आय बढ़ेगी। तो आर्थिक रूप से जो कमजोर लोग हैं, ठीक है, जो पैसे से कमजोर है, जो गरीब है, अगर औपचारिक स्रोत से अगर ऋण लेती है तो उसकी क्या होगी, आय बढ़ेगी और बहुत से लोग अपनी विभिन्न ज़रूरतों के लिए सस्ता कर्ज ले सकेंगे। तो मतलब हम लोग क्या करते हैं, हम लोग मिडिल क्लास है तो हम लोग बैंक का लफड़ा नहीं ले, लेने चलते हैं, ठीक है। जो गरीब है वो बैंक का लेने से नहीं, बगल वाला से मांग लेगा, साहूकार वगैरह से मांग लेगा, लेकिन उसका जो रेट है ना, ऋण का ब्याज की दर जो है ना ज़्यादा है, ठीक है। इसलिए हम लोग को क्या है, औपचारिक पे ध्यान देना चाहिए, बैंक से लोन लेना चाहिए, वो सब चीज़ से नहीं, है ना। अगला है क्या, देश के विकास के दृष्टिकोण से सस्ता और सामर्थ्य के अनुकूल कर्ज आवश्यक है, ठीक है। तीसरा चौथा पॉइंट, औपचारिक स्रोतों से दिए गए ऋण का पर्याप्त लेखा जोखा रखा जाता है, जिससे कर्ज लेने वाला बेवजह परेशानी में नहीं पड़ता। मतलब औपचारिक तरीके से अगर आप फॉर्मल तरीके से लेते हैं ऋण को बैंकों से, तो उसका लेखा जोखा पूरा डेटा चीज रखा जाता है, डेटा रखा जाता है। लेकिन वही चीज अगर आप अनौपचारिक तरीके से लेते हैं ऋण को, लोन को, जैसे कि साहूकार वगैरह, तो पता चला कि दो बात आर बढ़ा देगा, दो रुपया आर बढ़ा देगा, क्या करेगा तुम, कुछ नहीं कर पाएगा जी। चलो अगला देखो पांचवा नंबर, औपचारिक स्रोतों पर ब्याज दर पूरे देश के लिए एक ही समान होती है और इससे यह ऋण सभी लोगों को प्राप्त होता है। मतलब अगर औपचारिक तरीके से लेते हैं, फॉर्मल तरीके से लेते हैं, तो पूरा देश में एक ही दर होता है। आप यहाँ पे लो, चाहे बंगाल, बंगाल में लो, चाहे आप जम्मू कश्मीर में लो, पूरे भारत में आपको एक ही दर से ब्याज लगेगा। समझ में आई बात? ठीक है, चलो अगला सवाल देखते हैं हम लोग क्या है, खुली बेरोजगारी और प्रच्छन्न बेरोजगारी में अंतर बताएं। ठीक है, तो चलिए बहुत ही अच्छा सवाल है, खुली बेरोजगारी और प्रच्छन्न बेरोजगारी क्या है। ठीक है, तो देखिए खुली बेरोजगारी, खुली बेरोजगारी वह बेरोजगारी है जहां योग्य और सक्षम व्यक्ति कार्य करने की इच्छा के बावजूद काम नहीं मिलता है। तो खुली बेरोजगारी ऐसी बेरोजगारी है जहां पे लोग काम करना चाहते हैं लेकिन काम फिर भी नहीं मिलता, तो उसको हम लोग खुली बेरोजगारी कहेंगे, बेरोजगार है ना। प्रच्छन्न बेरोजगारी क्या है भाई? तो प्रच्छन्न बेरोजगारी वह है जहां लोग प्रत्यक्ष रूप से काम कर काम में लगे दिखाई देते हैं परंतु उन्हें पूर्ण रूप से रोजगार प्राप्त नहीं होता। उनमें से कुछ लोगों के काम से हट जाने पर उत्पादन प्रभावित नहीं होता है। तो ये जो प्रच्छन्न बेरोजगारी होता है बच्चों, कि यहाँ पे लोग काम करते हुए दिखाई देते हैं लेकिन फिर भी वो बेरोजगार होते हैं। कैसे समझिएगा, आपके घर में, आपके गाँव में जब खेती बाड़ी होता है तो वहाँ पता चला कि जहाँ पे दो लोग का काम है वहाँ पांचों लोग, पूरा फैमिली लगा हुआ है। दो लोग भी अगर उत्पादन करता, दो लोग भी काम करता पूरे दैनिक दर से, दैनिक रेट से, ठीक है, तो वो बीस किलो आलू उपजाएगा, ठीक है, बीस के जी, ठीक है। अच्छा चलो मान लो दो सौ के जी, और पाँच को काम करेगा तो भी दो सौ के जी का उत्पादन होगा। तो भैया कौन वाला सही है, दो आदमी काम करके दो सौ उपजाएगा सब ना, तो पाँच आदमी जो एक्स्ट्रा तीन आदमी लग रहा है ना, वही आपका परच्छन्न बेरोजगारी है। काम करते हुए दिखाई देते हैं लेकिन उसका उत्पादन पर कोई भी प्रभावित नहीं होता है। उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा परच्छन्न बेरोजगारी, ठीक है, अपने लैंग्वेज में आप लिख सकते हो। अगला क्या है, इसके अंतर्गत है ना खुली बेरोजगारी, इसके अंतर्गत काम करने की इच्छा रखने वाले व्यक्ति को काम नहीं उपलब्ध होता है। इसमें क्या है, इसके अंतर्गत जो काम करने व्यक्ति चाहता है लेकिन फिर भी भैया काम नहीं मिलता है। इसमें क्या है परच्छन्न, इसके अंतर्गत किसी काम में लोग आवश्यकता से अधिक संख्या में लगे होते हैं। बिल्कुल वहां पे दो के काम है, चार गो लगल है, पांच गो लगल है, छह गो लगल, अरे भैया ऐसे तो परच्छन्न बेरोजगारी में आ जाएगा ना। और ये खास करके गाँव वाली बेरोजगारी, ग्रामीण बेरोजगारी, परच्छन्न बेरोजगारी, ध्यान रखना इस चीज को, ठीक है। तीसरा नंबर क्या है खुली बेरोजगारी में, इस प्रकार की बेरोजगारी औद्योगिक क्षेत्रों में पाई जाती है। बिल्कुल ये फैक्ट्री वगैरह में पाए जाते हैं, औद्योगिक वगैरह क्षेत्र में पाए जाते हैं। लेकिन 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 परच्छन्न बेरोजगारी कृषि क्षेत्र में पाई जाती है, गाँवों में पाई जाती है, कृषि क्षेत्र में, किसानों वगैरह में, है ना। अब तो अब उदाहरण तो बताइए दिए, ठीक है, कि खेती उती होता है, देखते हैं चार गो काम है, छः लगल है <laughs> है ना। चलो, इस प्रकार के बेरोजगारी, खुली बेरोजगारी, इस प्रकार के बेरोजगार लोगों की गणना स्पष्ट रूप से की जाती है। इस प्रकार के लोगों की गणना स्पष्ट रूप से नहीं की जाती है। तो देखिए यहाँ खुली बेरोजगारी में आपको पता चल जाएगा कितना लोग काम नहीं कर रहा है, लेकिन इसमें गणना करना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि यहाँ पे अगर दस कोई लगा हुआ है तो हम लोग को लगेगा कि ए, वो तो काम कर ही रहा है, भले उत्पादन कम हो रहा है, काम कर ही रहा है। मतलब इसमें आप नहीं लगा सकते हैं पता कि कितने लोग बेरोजगार हैं, लेकिन इसमें पता लगा सकते हैं, ठीक है, गणना की जा सकती है। चलिए अगला सवाल, भारत में भूमि उपयोग प्रारूप का वर्णन कीजिए। 1960-61 ईस्वी के वन के अंतर्गत क्षेत्र में महत्वपूर्ण वृद्धि नहीं हुई, इसका क्या कारण है? ठीक है, तो भारत के भूमि उपयोग का प्रारूप के बारे में बताना है कि भारत में कितनी भूमि है। ठीक है, तो देखिए भारत का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल कितना है, बत्तीस लाख आठ वर्ग किलोमीटर, ठीक है, आठ सौ कुछ समथिंग है, ठीक है, तो ध्यान रखना है बत्तीस पॉइंट आठ लाख वर्ग किलोमीटर, ठीक है, कुल भौगोलिक क्षेत्रफल। अब देखिए इसमें से कितना कितना बटा हुआ ये समझिएगा। लगभग भारत में लगभग तैंतीस प्रतिशत भूभाग क्षेत्र मैदान है, कितना प्रतिशत, तैंतालीस प्रतिशत। संपूर्ण भूमि के तीस प्रतिशत भाग जो है पर्वत है, तीस परसेंट क्या है, पर्वत है, तैंतालीस परसेंट भू मैदान है और तीस प्रतिशत पर्वत है, और सत्ताईस प्रतिशत क्या है, पठारी है, और तैंतालीस प्रतिशत भू क्षेत्र में चारागाह भूमि, और पाँच प्रतिशत, ठीक है, और वन भूमि, और तेईस प्रतिशत तथा पंद्रह प्रतिशत बंजर क्षेत्र है, ठीक है। तो ये आप लोग का इसका क्या है, क्षेत्र है, विस्तार है, समझ लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए कि 1960-61 में वन के अंतर्गत क्षेत्र में महत्वपूर्ण वृद्धि नहीं होने के क्या कारण है, ठीक है। तो देखिए निम्नलिखित कारण है। पहला कि वनों को काटकर कृषि क्षेत्रों का विस्तीकरण, है ना, लगभग लोग यहाँ पे क्या हुआ है 60-61 के बाद कि वनों को काट करके वहाँ पे कृषि क्षेत्र का उपजाया जा रहा है, ठीक है, कृषि चीज किया जाता है, इसलिए यहाँ पे वन क्या है बढ़ा नहीं। उसके बाद सड़क मार्ग रेलवे लाइन निर्माण के लिए वनों की कटाई, ठीक है। तो बताओ भैया कि अगर तुम वन को काटोगे, ठीक है, रेलवे लाइन बिछाओगे, सड़क बनाओगे तो वन बढ़ेगा नहीं ना बढ़ेगा जी, तो कमे ना होगा धीरे धीरे, वही चीज़ है, वृद्धि नहीं होने के कारण यही सब है, ठीक है। ती-, तीसरा पॉइंट, वनों को काट कर औद्योगिक इकाइयों की स्थापना की गई, मतलब जंगल उंगल के काट करके फैक्ट्री उक्ट्री खोला गया, ठीक है। चलिए लास्ट सवाल है मेरे प्यारे बच्चों, क्या है, एक पेय फसल का नाम बताएँ तथा उनको उगाने के लिए अनुकूल भौगोलिक परिस्थितियों का वर्णन दें, ठीक है। तो हम इससे पहले आप लोग को चावल का भौगोलिक परिस्थितियों के बारे में बता दिए थे, आज हम लोग पेय फसल यानी चाय और कॉफ़ी का भौगोलिक परिस्थितियों के बारे में जानेंगे। जैसे कि भारत में चाय की खेती के लिए उपयुक्त भौगोलिक परिस्थिति और उत्पादक राज्यों का वर्णन करें, ठीक है। तो चावल वाला बता दिए थे, आज चाय वाला बता देते हैं। देखो पेय फसल क्या क्या है भैया, तो चाय और कॉफ़ी है भैया, ठीक है। तो चाय और कॉफ़ी है तो जानबे करते हैं आप लोग। उसके बाद चाय की खेती के अनुकूल भौगोलिक परिस्थितियां क्या क्या है वो समझिएगा, एकदम सिंपल सिंपल लाइन में। चाय एक सदाबहार बागवानी फसल है, एक पॉइंट। दूसरा, इसके लिए गर्म तथा आर्द्र जलवायु की आवश्यकता होती है। कैसी जलवायु? गर्म तथा आर्द्र जलवायु की आवश्यकता होती है। दूसरा पॉइंट, इसके लिए अधिक उपजाऊ जमीन की आवश्यकता होती है। तीसरा पॉइंट, समझ में आया, कितना आसान आसान है। चौथा पॉइंट देखो, मिट्टी की उर्वरता बनाए रखने के लिए नाइट्रोजनी खादों की आवश्यकता पड़ती है। मिट्टी की उर्वरता को बनाए करने के लिए क्या होता है, नाइट्रोजनी खादों, खाद वगैरह जाने है ना, खाद वगैरह की आवश्यकता पड़ती है। इसकी तापमान क्या होती है, 25 से 30 डिग्री सेल्सियस पर, और वर्षा का कितना होना चाहिए, 125 से 750 सेंटीमीटर। देखिए 6 पॉइंट हो गया, एकदम सिंपल सिंपल लाइन में। उसके बाद देखो सातवां पॉइंट में आप क्या लिख सकते हैं, यह एक श्रम प्रधान फसल है। बिल्कुल इसमें ना काफ़ी मेहनत लगती है क्योंकि चाय की पत्तियों को हाथों से तोड़ा जाता है, इसका कोई मशीन नहीं है भैया, ठीक है। तो ये हाथों से तोड़ा जाता है, इसलिए ये बहुत ही श्रम प्रधान फसल है, मतलब कि इसमें ज़्यादा परिश्रम लगता है, ठीक है। अब उत्पादक राज्य भी देख लेते हैं। असम चाय का प्रमुख उत्पादक राज्य है, जहां चाय उत्पादन के अनुकूल दशाएं पाई जाती है। पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग, जलपाईगुड़ी और कुछ बिहार में चाय की खेती होती है। तमिलनाडु और केरल भी चाय उत्पादन के लिए अग्रणी राज्य है। तो ये था मेरे प्यारे बच्चों आप लोग का सारे Subjective Question, ठीक है। मुझे आशा है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और समझ में आ गया होगा। सबसे मेन चीज़ होता है कि समझ में आना, ठीक है, पढ़ने से नहीं होता। आपको अगर थोड़ा बहुत भी समझ में आ गया मेरे प्यारे बच्चों तो आपको क्या होगा ना कि आप थोड़ा बहुत लिख लोगे, अगर याद नहीं भी हो पाता है ना तो लिख लोगे, इसलिए मैं समझा देता हूँ, ठीक है। देखो आप लोग लिख लो और याद करो, अगर मान लो भूल भी जाओगे ना तो मेरा बात अगर याद रहेगा तो लिख लोगे, ठीक है, तो टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। और मेरे प्यारे बच्चों वीडियो को लाइक कर दो और सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, ठीक है। और जुड़ने के लिए हमारा इंस्टाग्राम और व्हाट्सअप चैनल और टेलीग्राम चैनल लिंक दिया हुआ है, वहां से आप जुड़ सकते हैं, ठीक है। और इसी तरीके से आपको तैयारी करवाया जाएगा, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.